दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ।
दोस्त, अधिकतर founding members बस एक ही बात जानना चाह रहे हैं कि नवंबर मंथ हमारे लिए ऐतिहासिक एंड चमत्कारिक होगा या नहीं, या हमें ऐसे ही और एक दो साल इंतजार करना पड़ेगा अपनी कामयाबी शुरू होने के लिए। जब से ओ कनेक्ट लॉन्च हुआ है एंड पैकेज परचेजिंग शुरू हुए हैं, लोग तमाम तरह की बातें करने लगे हैं। दरअसल उससे पहले तो सभी पेड प्रोडक्ट ओ कनेक्ट के लॉन्च होने एंड पैकेज परचेजिंग स्टार्ट होने के राह देख रहे थे, बट ओ कनेक्ट के लॉन्च होने एंड पैकेज परचेजिंग शुरू हो जाने के बाद से लोग सीधे एफिलिएट कमीशन मिलने के इंतजार में हैं, क्योंकि उनसे ऐसा होने को कहा गया है, इसलिए वे इंतजार कर रहे हैं। आज के मोमेंट में कुछ लोग सोशल मीडिया पे या वेबिनार के जरिए आके बड़े आराम से कह देते हैं कि किसी भी बात को अधिक बढ़ा चढ़ाकर नहीं कहने हैं, किसी भी चीज को लेकर कोई हाइप क्रिएट नहीं करना है। अरे भाई, इसमें बढ़ाने चढ़ाने वाली बात या हाइप क्रिएट करने जैसा बात कहां से आ गया? ये सब तो दिग्गज लीडर्स द्वारा सालों पहले से होते आ रहा है। और सबसे बड़ी बात कि जो चीज 2020 में, 2021 में एंड 2022 में ही होने का अपडेट मिला था, अनाउंसमेंट हुआ था, क्या उसके होने के बारे में लोग अब भी बात ना करें? क्या उसके होने का लोग अब भी इंतजार नहीं करें? अरे सब कुछ जल्दी होने का एक उम्मीद ही तो है जो अधिकतर founding members को जिंदा रखे हुए है। अगर आज उनसे कह दिया जाए कि OnPassive से आपके सक्सेस के शुरुआत होने में अभी 2-3 साल से कम समय नहीं लगेंगे, तो कितनों की धड़कनें थमने लगेंगी। और जब किसी की धड़कनें थम जाएंगी तो उनके लिए फिर काहे का सक्सेस और काहे का अचीवमेंट। मुझे तो तब बड़ी ताजुब होता है कि जो लोग भी सोशल मीडिया पे या किसी वेबिनार के जरिए यह समझाते हैं कि कुछ भी बढ़ा चढ़ाकर नहीं कहना है, कुछ भी हाइप क्रिएट नहीं करना है, और वही लोग जब कोई उनसे डायरेक्टली फोन के जरिए बात करता है तो उनके सुर बदल जाते हैं। सबसे अधिक वे ही बढ़ा चढ़ाकर बोलते हैं एंड हाइप क्रिएट करते हैं। अरे भाई, आप कोई कितना बढ़ा चढ़ाकर बोल सकता है? ये तो हम सभी सालों से कहते और सुनते आ रहे हैं कि यहाँ 100% हमारा जिंदगी बदलना है, यहाँ हमारे सारे संजोए सपने पूरे होने हैं, यहाँ हमें 100% फाइनेंशियल फ्रीडम मिलना है, हम यहाँ लग्जरी लाइफ जीने वाले हैं, हम हजारों जरूरतमंद के हेल्प करने वाले हैं, हम जरूरतमंद के लिए स्कूल हॉस्पिटल बहुत कुछ बनवाने वाले हैं। क्या ये सब हाइप क्रिएट करना नहीं है? जब तक ये सारे ख्वाब हकीकत में परिवर्तित नहीं हो जाते हैं तब तक तो इसे हाइप क्रिएट करना ही कहा जाएगा। और अगर 2019 से लेकर 2022 तक ऐसा नहीं कहा गया रहता तो आज जो इतना बड़ा 14 लाख का शानदार कम्युनिटी दिख रहा है OnPassive का, यह उतना बड़ा कम्युनिटी आज नहीं होता। कोई माने या ना माने, बट यह हकीकत है कि यही सब कह के लोगों को ज्वाइन कराया गया है। अगर किसी को कह दिया जाता यह इनकम का बात नहीं करना है, यहाँ कमीशन का बात नहीं करना है, यहाँ सक्सेस एंड अचीवमेंट का बात नहीं करना है, फिर कितने लोग ज्वाइन किए रहते हैं OnPassive को? एक एक लीडर्स द्वारा प्रमोट किया गया है सक्सेस को, अचीवमेंट को, फाइनेंशियल फ्रीडम को। बहुत बड़े बड़े सपने दिखाए गए हैं, तब जाके पूरे 14 लाख का कम्युनिटी बन पाया है OnPassive का। हालांकि वही चीज प्रमोट किया गया है जो चीज हकीकत में होने वाला है। भले थोड़ा देर लगा है, बट यहाँ वो सब कुछ होना है जो हमने सोच रखा है। आज किसी दूसरे को कोई भी लीडर्स कह देता है कि कुछ भी बढ़ा चढ़ाकर नहीं कहना है, जबकि अगर सही तौर पे देखा जाए तो सबसे अधिक बढ़ा चढ़ाकर लीडर्स लोग ही बोले हैं।
हर एक founding members के अकाउंट में वित्तीय सुनामी आने की बात किसने कहा था? बीएमडब्ल्यू के शोरूम खाली होने की बातें किसने किया था? यहाँ रोज करोड़पति बनना है बात किसने कहा था? किसी आम founding members ने कहे थे या किसी लीडर्स ने कहे थे? फिर इसी बात को अगर आज कोई दोहरा दे, इससे तकलीफ क्यों होती है किसी को? क्या यहाँ founding members के जिंदगी नहीं बदलने हैं? क्या ONPASSIVE से founding members के सारे संजोए सपने पूरे नहीं होने हैं? क्या founding members को फाइनेंशियल फ्रीडम नहीं मिलना है? क्या बहुत बड़ी कामयाबी नहीं मिलना है founding members को? जब यह सब कुछ यहाँ होना है और अगर इस बात को कोई कहता है तो उसे बढ़ा चढ़ाकर कहना कैसे कहा जा सकता है? बढ़ा चढ़ाकर कहना हम उसे कहेंगे जो चीज कभी होना ही नहीं है और हम उसके होने के बारे में कह रहे हैं। अब जैसे कि हमारा इंटरनेशनल वेबिनार होने वाला है, क्या उस वेबिनार से कोई कुछ उम्मीद नहीं लगाएगा? अब उस होने वाले वेबिनार में founding members के सक्सेस शुरू होने से रिलेटेड कोई अपडेट्स मिलेगा या नहीं, ये तो बात की बातें हैं, बट कोई ऐसा होने का उम्मीद ही जता दिया तो मुझे नहीं लगता है कि उसमें कुछ गलत है। भाई कोई अब उम्मीद नहीं जताएगा तो कब जताएगा? अधिकतर founding members की आंखें पथरा गई हैं अपनी सक्सेस शुरू होने के इंतजार करते करते। अगर इस मोमेंट में भी वह उम्मीद ना करे तो कब करेगा? ऐसा पहले कई बार हो चुका है, सब कुछ शुरू होने का कोई महीना कोई साल निर्धारित कर दिया गया, बट वैसा कुछ भी हो नहीं सका, चाहे वजहें जो भी हो। अगर कुछ होने के बारे में कहा गया और अगर वैसा कुछ भी नहीं हो सका तो उसे भी तो हाइप क्रिएट करना ही कहा जाएगा। अरे भाई, हर एक founding members दिलो जान से चाहता है ONPASSIVE को। अगर उसे उम्मीद नहीं होता, भरोसा नहीं होता, वह अभी तक इसमें रहता ही नहीं। बहुत सारे लोग इसी के उम्मीद में कोई जॉब नहीं कर रहे हैं, कोई बिजनेस शुरू नहीं कर रहे हैं। वे यही सोचते हैं कि अब क्या दूसरा कुछ करना, अब तो ONPASSIVE में सब कुछ शुरू होने जा ही रहा है, अब तो ONPASSIVE ही एक अकेले काफी होगा हमारे सारे जरूरत और सपनों को पूरे कर देने के लिए। और इस तरह की बातें लोग 2020-21 से ही सोचते आ रहे हैं। अब इतना लंबा समय बीतने के बाद भी कोई अपनी इनकम शुरू होने का, कमीशन मिलने का, अपनी सक्सेस शुरू होने का उम्मीद ना करे, इंतजार ना करे, यह कैसे संभव है? इसी के लिए तो ज्वाइन किया है उसने ONPASSIVE को। कोई भी अपने दिल पे हाथ रखकर कह दे कि हम इसके सिर्फ प्रोडक्ट यूज करने के लिए ज्वाइन किए हैं ONPASSIVE को, कितने लोग इस बात से सहमत होंगे? यह हंड्रेड परसेंट सच्चाई है कि हर एक founding members पैसे कमाने के लिए ही ज्वाइन किया है ONPASSIVE को। हमेशा से यहाँ अपने सोच को बड़ा रखने एंड बड़े बड़े सपने देखने को कहा गया है। आज भी कहा जाता है बड़े सपनों में गाड़ी, बंगला, बड़ा बैंक बैलेंस, जरूरतमंद के लिए स्कूल बनवाना, हॉस्पिटल बनवाना, हजारों लोगों का आर्थिक मदद करना, ये सब कुछ आ जाएगा। अब आप बताइए, ये सारे के सारे सपने किस चीज से पूरे होंगे? जाहिर सी बात है, इन सारे सपनों को पूरे करने के लिए पैसे चाहिए। अगर शानदार बंगले बनाने का सपना है वो भी पैसे से ही बनेगा, लग्जरी गाड़ी चाहिए वो भी पैसे से ही आएगा, स्कूल हॉस्पिटल बनवाना हो वो भी पैसे से ही बनेगा, सैकड़ों हजारों लोगों के आर्थिक मदद करना हो वो भी पैसे से ही होगा। आज हर एक कदम पर जरूरत है पैसों की। घर परिवार चलाना हो, बच्चों का एजुकेशन हो, कोई फैमिली मेंबर बीमार हो, सब पैसे से ही होने वाला है। इसलिए हकीकत है कि ONPASSIVE में कोई सॉफ्टवेयर इंजीनियर या डेवलपर या आईटी एक्सपर्ट या आईएएस आईपीएस बनने नहीं आया है। सीधी सी बात है, वह पैसे कमाने आया है, इनकम करने आया है, कमीशन बनाने आया है। अब कुछ लोग कहते हैं मनी प्रमोट नहीं करना है। अजीब बात है, आज दुनिया में मनी से ही सब कुछ होने वाला है। अगर कोई उसकी बात करता है तो भला उसमें क्या गलत है? हम किसी गलत प्लेटफॉर्म पे तो है नहीं।
हम कुछ गलत तो कर नहीं रहे हैं। हम एक लीगल बिजनेस के लीगल कंपनी के founding members हैं, तो फिर हम डर डर कर बात क्यों करें? जब यहाँ प्रोडक्ट सेल हो रहे हैं, सर्विसेज सेल हो रहे हैं, तो वहाँ कमीशन अर्न होना ही होना है, हमें इनकम उससे आना ही आना है, और उसी कमीशन इनकम के लिए तो हम आए ही हैं ONPASSIVE में। दोस्त, किसी के भी बात पर विशेष ध्यान देने की जरूरत नहीं है। हमने अपने जिंदगी के जो जो सपने संजोए हैं वे सब के सब पूरे होने हैं ONPASSIVE से। अगर कोई लीडर चाहे जिस सिचुएशन में भी कहा हो, वित्तीय सुनामी आने के बारे में या बीएमडब्ल्यू के शोरूम खाली होने के बारे में, इंतजार करिए, धीरे धीरे सब कुछ होगा। दोस्त, पूरा उम्मीद है इस हफ्ते हमारे ओईएस में वो वेरीफाई के आ जाने का। अपना आधार कार्ड या पासपोर्ट या ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह रेडी कर लें केवाईसी करने के लिए। एक बात का विशेष ध्यान रखना होगा, जैसा ओईएस प्रोफाइल में नाम की स्पेलिंग है वैसा ही आपके डॉक्यूमेंट्स में भी नाम का स्पेलिंग होना अनिवार्य है। साथ ही साथ अगर आप अपना आधार अपलोड करते हैं तो आधार में आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए और वह मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए। आपके ओईएस प्रोफाइल में भी आपका वही मोबाइल नंबर जुड़े रहना चाहिए। एक बार फिर से अपने प्रोफाइल नेम एंड अपने डॉक्यूमेंट्स का मिलान करके देख लें। प्रोफाइल में कुछ अगर चेंज करना जरूरी लगे उससे अभी कर लें, क्योंकि वो वेरीफाई आ जाने के बाद वेरिफिकेशन कंप्लीट किए बिना आप बहुत सारे प्रोडक्ट यूज नहीं कर सकते इकोसिस्टम में जाके। अगर प्रोफाइल नेम में कुछ स्पेलिंग इधर उधर हो उसे सही कर लें, क्योंकि आपके Aadhaar card and profile name match नहीं होने पर आपका केवाईसी कंप्लीट नहीं हो पाएगा। दोस्त, इस हफ्ते भी हमें बहुत सारे गुड न्यूज मिलने का उम्मीद है। अब कोई चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि हम अपनी सक्सेस के बहुत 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 करीब आ गए हैं। नवंबर मंथ हमारे लिए ऐतिहासिक भी होगा, चमत्कारिक भी होगा। ऊपर वाले की कृपा हुई तो सब कुछ होगा जिसका इंतजार है हमें।
कि उज्जवल भविष्य की कामनाओं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्त, धन्यवाद।